तो दोस्तों जानेंगे भारतीय मौसम विभाग यानी कि इंडिया मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट और राजस्थान मौसम विभाग के अनुसार अपने राजस्थान का 2 अगस्त का मौसम कैसे रहने वाला है, कहाँ किस ज़िले में भारी बारिश की संभावना है। यदि दोस्तों अपन भारतीय मौसम विभाग के अनुसार अपने राजस्थान की स्थिति देखते हैं तो अपने राजस्थान को इस समय भारतीय मौसम विभाग ने पूरे को ग्रीन क्षेत्र में रखा है। इसका मतलब है कि दोस्तों अधिकांश जिलों में मौसम है जो साफ रहने की संभावना है। हालांकि कई कई किसी किसी जिलों में चुटपुट बारिश की संभावना है, भारी बारिश की संभावना बहुत ही कम है। लेकिन फिर भी दोस्तों कुछ ऐसे ज़िले हैं जिनमें भारी बारिश की संभावना है, उनके बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन आज की यदि हम बात करें तो आज अधिकांश जिलों में मौसम साफ रहेगा और दोपहर बाद यदि हम बात करें तो दोपहर बाद दोस्तों मौसम चेंज हो सकता है, अधिकांश जिलों में बारिश की संभावना बन सकती है। यदि दोपहर बाद कोई अपडेटेड न्यूज़ आएगा तो हम आपको तुरंत अवगत कराएंगे। लेकिन दोस्तों इस समय तो स्थिति यही बनी है कि राजस्थान के अधिकांश जिलों में मौसम साफ रहेगा, बहुत ही कम बारिश की संभावना है, छिटपुट बारिश हो सकती है। लेकिन फिर भी दोस्तों वो ज़िले जहाँ पर मौसम आज बताया गया है भारी बारिश हो सकती है, तो दोस्तों केवल और केवल अपने राजस्थान का जो ये हिस्सा आप देख रहे हैं, ये पार्ट, इस पार्ट में दोस्तों बारिश की संभावना है। तो इस हिस्से में कौन-कौन से ज़िले सम्मिलित हैं तो इनके बारे में हम विस्तार से बात अध्ययन कर लेते हैं नक्शे के माध्यम से कि कौन-कौन से ज़िले हैं जिनमें आज भारी बारिश की संभावना है। तो दोस्तों आज भारतीय मौसम विभाग के हिसाब से यदि हम बात करते हैं दोस्तों केवल और केवल इन जिलों में बारिश की संभावना बनती है। अब इन जिलों में दोस्तों ज़्यादातर आते हैं यानी कि ये जो ज़िले हैं बांसवाड़ा है, डूंगरपुर है, प्रतापगढ़ है, उदयपुर का कुछ हिस्सा है दोस्तों। इसके अलावा प्रतापगढ़ का थोड़ा सा हिस्सा है, इसके अलावा झालावाड़, बारां और कोटा का कुछ हिस्सा सम्मिलित है। इन जिलों में दोस्तों आज बारिश की संभावना बताई गई है। बाकी अधिकांश जिलों में दोस्तों यानी कि पूरा जो अपना राजस्थान था ग्रीन क्षेत्र में था, तो अधिकांश जिलों में मौसम साफ रहेगा। दोपहर बाद यदि अपडेटेड न्यूज़ आता है तो हम आपको तुरंत सूचित करेंगे। बात ये भी कर लेते हैं दोस्तों अपने राजस्थान में कब झमाझम बारिश की संभावना बताई गई है भारतीय मौसम विभाग ने। तो दोस्तों बेसिक मैं आपको बता रहा हूँ पाँच अगस्त से दोस्तों अपने राजस्थान में भारी बारिश की संभावना है। पूर्वी पश्चिमी की बात करें तो पूर्वी पश्चिमी दोनों में ही ठीक ठाक बारिश की संभावना रहेगी, यानी कि अधिकांश जिलों में पाँच अगस्त के बाद भारी बारिश की संभावना बताई गई है। हम आपको पूर्ण सटीक जानकारी देते रहेंगे मौसम की। धन्यवाद।